आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक प्रश्न दिया हुआ है। प्रश्न हमारा इस प्रकार से है, जड़ और तना नहीं होता है, किसमें नहीं होता है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, मॉस में, फर्न में, पाइनस में, एंजियोस्पर्म में। तो आइए गाइस हम देख लेते हैं कि इन चार ऑप्शंस में से हमारे प्रश्न का उत्तर कौन सा होगा। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी, जड़ और तना अनुपस्थित हो, तो वो हमारे पादप कौन से कहलाते हैं? वो पादप होते हैं हमारे ब्रायोफाइटा। कौन से होते हैं? ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा के जो पौधे होते हैं इनमें जड़ तना नहीं होते हैं और शैवाल भी होते हैं। कौन से होते हैं? शैवाल कॉमा ब्रायोफाइटा होते हैं। अब देख लेते हैं ब्रायोफाइटा में जो एग्जाम्पल होता है वो कौन। और तो शैवाल और ब्रायोफाइटा जो होते हैं इनमें जो शरीर होता है, शरीर शारीरिक संरचना वो जड़ तना पत्ती में विभक्त नहीं होती है। तो ये हमारे क्या है? ब्रायोफाइटा। और ब्रायोफाइटा कैसे होते हैं? ये हमारे दोनों ही थैलो थैलोफाइटा में आते हैं। किसमें आते हैं? थैलोफाइटा में। ब्रायोफाइटा का एग्जाम्पल हम यहाँ लिख देते हैं, क्या होता है? मॉस, या इसी को हम बोलते हैं क्या? फ्यूनेरिया। फ्यूनेरिया। तो ये हमारा ब्रायोफाइटा का एग्जाम्पल है। और ये दोनों ही जो है हमारे किसमें आते हैं? थैलोफाइटा की श्रेणी में। थैलोफाइटा, थैलोफाइटा का मतलब होता है गाइस थैलस जैसी स्ट्रक्चर जिनमें पाई जाती है। थैलो मतलब थैलस और या थैला, फाइटा मतलब प्लांट, जो पौधे थैले के आकार के दिखाई देते हैं, मतलब कि जड़ तना पत्ती में शरीर विभक्त नहीं होगा, वो क्या है? थैलोफाइटा। तो इनमें क्या पाए जाते हैं? शैवाल और ब्रायोफाइट। अब देख लेते हैं हमारे ऑप्शंस की तरफ। पहला ऑप्शन हमें दिया हुआ है मॉस, तो मॉस हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ब्रायोफाइटा में दिया हुआ है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट। सेकंड हमें दिया हुआ है क्या? फर्न। फर्न में जड़ तना पत्ती पाए जाते हैं, जड़ कोमा तना इसमें उपस्थित होता है, तो ये हमारा होगा नहीं। पाइनस, इसमें भी हमारा जड़ तना पत्ती फूल बीज सब उपस्थित होते हैं, तो ये भी नहीं पाया जाएगा। और फोर्थ हमें दिया हुआ है, ये भी पूर्ण विकसित पौधे हैं, इनमें भी पाए जाते हैं, तो ये भी नहीं होगा। तो इस तरह से हमारे प्रश्न का option number second, third, fourth गलत हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन हमारे प्रश्न का उत्तर है जो कि करेक्ट है। आई होप ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।